ओम गरिंग गरिंग श्रींग लक्षमी बासु देवाई नमहाई आज 10 जून 2024 शुक्र पक्ष चतुर्थी पिक्रमी संबत है आज का दीन सोंबार है अगर कोई शुवकारी करना चाहते हैं तो राहुकाल का समय जरूर नोट कर ले इस समय कोई शुवकारी न करे आज राहुकाल साथ बज़ कर साथ मिनट सुबह से आज बज़ कर बावन मिनट सुबह तक रहेगा नक्षत्रों की बात करे तो आज पुष्य का योग है आज चंद्रमा करक राशी में दिन राप के संचार करेंगे अब जानते हैं 10 जुलाई 24 सुमबार का राशी फल पिस्तार से मेश राशी मेश राशी के लोगों का मन परिशान रहेगा अग्यात भैस अताएगा सरदर्द और नेत्र पिड़ा संभव है प्रेम और संतान की इस्थिती काफी अच्छी है ब्यपार भी बहुत अच्छा रहेगा सुर्य को जल देते रहें ब्रिश्वराशी ब्रिश्वराशी के लोगों का आए में आशातित पड़ोतरी होगी रुका हुआ धन वापस आएगा आएके नभीन स्तुरोत बनेंगे शुब समाचार की प्राप्ती होगी स्वास्त प्रेम ब्यपार बहुत अच्छा रहेगा तांबे की बस्तु पास रखें मिथुन राशी मिथुन राशी के लोगों को कोट कचरी में बिजय मिलेगा उच्चा थिकारियों का आशिरबात मिलेगा स्वास्त अच्छा रहेगा प्रेम संतान अच्छा रहेगा प्यपार बहुत अच्छा चलेगा तांबे की बस्तु दान करें करक राशी करक राशी के लोगों का वाक्य साथ देगा यात्रा में नाव होगा रुका हुआ कायरिस चल पड़ेगा स्वास्त अच्छा प्रेम संतान अच्छा प्यापार भी अच्छा ही चलेगा पीली बस्तू पास रखतें सिंघराशी के लोगों के लिए परिस्थित्या अभी प्रतिकूल हैं, कोई भी रिस्थ मत लिजिए स्वास्त मध्यम, प्रेम संतान मध्यम, प्यापार भी ठीक ठाक चलेगा कोई पिली बस्तु अपने पास साथ रखें कन्याराशी, कन्याराशी के लोगों का आनद दायक जीवन उजरेगा चुट्टी सा महसूस करेंगे, स्वास्त अच्छा रहेगा प्रेम संतान के इस्थिती अच्छी रहेगी और प्यापार भी अच्छा रहेगा काली बस्तु पास रखे तुलाराशी, तुलाराशी के लोगों को श्रत्तु नुक्सान पहुंचाने की कोशिस करेंगे लेकिन स्वाइंग नत्मस तक होंगे स्वास्त नरम गरम रहेगा प्रेम संतान ठीक ठाक रहेगा प्यापार भी ठीक ठाक चलेगा पीली बस्तु का दान किसी को कर दें ब्रिश्चिक राशी रिश्चिक राशी के लोगों को प्रेम में तू तू मैमे के संकेत हैं भाबुक बने रहेंगे लिखने पढ़ने में समय ब्यतीत करेंगे तो अच्छा रहेगा स्वास्त ठीक ठाक चलेगा प्रेम संतान मध्यम रहेगा व्यपार भी लगभक ठीक रहेगा पीली बस्तू का दान किसी को कर दें धनुराशी धनुराशी के लोग कलर से बचे भौतिक सुक संपधा में प्रित्धी होगी स्वास्त मध्यम रहेगा प्रेम संतान अच्छा रहेगा व्यपार भी अच्छा चलेगा लाल वस्तू अवश्य अपने पास रखें मकरराशी मकरराशी के लोग पराकरमी पनेंगे आपके द्वारा किया गया पराकरम आपको सफलता की और ले जाएगा स्वास्त अच्छा प्रेम संतान अच्छा व्यपार भी बहुत आगे से तेजी से बढ़ेगी काली जी को पड़ाम करते रहें कुम्भराशी कुम्भराशी के लोग जुबान पर नियंचन रखें और पूजी का निवंध निवेश ना करें स्वास्त मंद्ण चलेगा व्यपार भी बहुत अच्छा चलेगा हरी बस तु अवश्य अपने पास रखें मीन राशी मीन राशी के लोगों को समाच में सरहा जाएगा आपका गद बढ़ेगा स्वास्त में सुधार होगा प्रेम संतान में बहुत अपना पन रहेगा व्यपार भी बहुत अच्छा चलेगा लाल बस तु अपने पास अवश्य रखें तो ये था दस जून दोहजार चौबीस लोमबार का राशी फल पिस्तार से इस शुर सबका कल्यान करें